ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं करनाल के गगसीना गाउं की और आप देख सकते हैं हाथ में युवाउं के तिरंगे हैं और आज का दिन अपने आप में बेहद खास है खास इसलिए है क्योंकि शहीदे आजम भगत सिंग की आज जयनती है और गगसीना गाउं में एक मूर्ती का अनावरण किया जा रहा है उसको भी स्थापना की जा रही है और वो मूर्ती है शहीदे आजम भगत सिंग की बात की जाये तो 28 सितंबर 1907 को पाकिस्तान के जो हिस्स हुआ करता था लायलपूर जिले के बंगा गाउं में उनका जन्म हुआ और आज के समय में वो जो जगह है वो पाकिस्तान के अंदर है शहीदे आजम भगत सिंग देश के लिए उन्होंने आजादी की लड़ाई लड़ी ग्रांती कारी वोत के एक अच्छे विचारक थे और ह देशी हुकूमत का सामना किया जाए उसे जड़ से उखाड़ा पेका जाए और आप देख सकते हैं यहाँ पर आज जो शहीद भगत सिंग के फोते हैं याद वेदनर सिंग वो पहुंचे हैं और मूर्ती का जो अनावरन है उद्गाटन है वो उनी की तरफ से किया जाएगा और आप देख सकते हैं कि ट्रैक्टर पर बैठ कर वो आएं हैं उनका गगसीना गाउं में स्वागत किया जा रहा है पीली पगडी जो एक संदेज देती है शहीद बगत सिंग का वो उन्होंने डाली हुई है फूल मालाएं हैं और ट्रैक्टर पर वो सपर कर आ रहे हैं और यहाँ पर बड़ी तूम धाम के साथ उनका वागत किया गया है इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए यह तस्वीर देख सकते हैं गगसीना गाउं की है जहां पर यादवेंदर सिंग पहुंचे हैं जो उनके होते हैं और एक तस्वीर और दिखाना चाहेंगे इस जगे का नाम इस चौक का नाम जो रखा गया है वो शहीद भगत सिंग चौक रखा गया है यानि कि बच्चों को प्रेणना दी जा सके कि जब भी वो यहां से जाएं यहां से गुजरें तो इस चौक का नाम ध्यान रखें और उनके मन में एक प्रेणना है उनके मन में भगत सिंग की तरह विचार आएं क्योंकि उनके साथ जो क्रांतिकारी थे वो हमेशा अपने हित के बारे में नहीं सोचते थे वो देश के हित के बारे में सोचते थे और शुरू में गांदी जी के साथ मिलकर और उसके बाद चंदरशेकर आजाद, बटुकेश्वर्दत जो और दमाम बाकी क्रांतिकारी थे उनके साथ मिलकर उन्होंने देश की आजादी के लिए लड़ाई लड़ी तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं करनाल के गगसीना गाउं से जहां पर पहुँचे हैं शहीद भगत सिंग के पोते यादवेंदर सिंग जी और ये आएं हैं एक विचार के रूप में एक अपनी बात रखने के रूप में और यहां पर बुजुर्गों का पहुचे हैं क्योंकि फूल मालाएं उन्हें पैनाई जा रही है और प्रेक्टर का उन्होंने सफर किया और उसके बाद अब यहां पर तिरंगे जंडों के साथ वो आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि यहां पर आज मनाई जा रही है शहीदे आजम भगत सिंग कि 104 जंती और यहां पर एक जोंक भी मनाया गया है ताकि यहां गाउं के लोगों के अंदर एक उमीद बनी रहे एक बात बनी रहे कि जिस तरीके के शहीद भगत सिंग के विचार थे उसी तरीके के विचार पूरे भारत के लोगों के हो और फिलहाल याद्वेंदर सिंग आ वो यहाँ पर पहुँचे हैं उसके बाद वो मन से भी अपनी बात रखेंगे कॉंग्रेस नेता नरेंदर सांगवान भी यहाँ पर पहुँचे हैं और भी तमाम लोग गाहों से जुड़े हुए यहाँ पर पहुँचे हैं रहते हैं और ऐसे में जो उनसे जुड़े विचार हैं वो हमारे मन के अंदर उनके खयाल हमारे अंदर हमेशा बने रहने चाहिए इस वीडियो को आप जादा से जादा शेयर कीजिए इस परदे के पीछे उस क्रांती कारी की तस्वीर है जिसे कोई भी नहीं बुला सकता जिसकी शहीदी को हम कभी भी दरकिनार नहीं कर सकते क्योंकि इनकी वज़े से इनके सात्यों की वज़े से देश आजाद हुआ 23 मार्च 1931 को शहीद भगत सिंग शहीद राजगुरू शहीद सुखदेग की जो है पहासी देकर उन्हें शहीद कर दिया गया था लेकिन इन्होंने देश के लिए अपनी एक जंग लड़ी और बटुकेशवर्दत के साथ मिलकर शहीद आज़म भगत सिंग ने असेम्बली के अंदर बंफ है गाता और गुंगी भेरी सरकार को जगा दिया था और आज इस मूर्ति का अनावरन किया जा रहा है यादवेंदर सिंह पहुंचे हैं गगसीना गाउं में और यहापर आप देख सकते हैं शहीद भगत सिंग की मूर्ति का अनावरन किया गया है और एक शांदार अंदाज में एक शांदार तस्वीर यहां पर उसका उद्गाटन किया गया है और यादवेंदर सिंग यहां पर पहुंचे हैं मूर्ती का नावरं किया गया है और सीडी के जरिये वो उपर भी जाते हुए नजर आ रहे है ताकि माला उन्हें पहनाई जा सके क्योंकि आज शहीद आजम भगत सिंग की 104 जनती है और इसी उपलक्ष में पूरे अलग अलग जगह कारेकरम मनाई जा रहे हैं और यहाँ पर निश्रधांजली दी गई है और आप दिख सकते हैं ये खुबसूरत माला उन्हें पहनाई गई है और उसी के साथ यहाँ पर उनकी 104 जनती मनाई जा रही है और जो देश से जुड़े हुए जैकारे हैं जैनारे हैं वो यहाँ पर लगाए जा रहे है भारत माल जैके नारे जैकारों से गगसीना गाउं गूंज उठा है इस वीडियो को आप जादा से जादा शेयर कीजे और यादवेंदर सिंग से भी हम बाच्चित करने का प्रयास करेंगे तो यह तस्वीर देख सकते हैं आप गगसीना गाउं से जहाँ पर शहीदे आजम भगत सिंग के पौते पहुचे हैं आज गगसीना गाउं में यह तस्वीर आप देख रहे हैं गगसीना गाउं से जहाँ पर कॉंग्रिस नेता नरिंद सांग्वान भी पहुचे हैं चोटे स्थापना की गई है और साती साथ यहां पर जो है एक चोग का भी उद्घाटन किया गया है इस वीडियो को आप जादा से जादा शेयर कीजे और क्या कुछ उनके विचार हैं क्या कुछ उनकी बातें हैं यह भी हम दिखाने का प्रयास करेंगे और एक बड़ी प्रतीमा जिस हाथ में तिरंगा जंडा है शहीदे आजम भगत सिंग की इस मूर्थी का अनावरन किया गया है ताकि बच्चे इस मूर्थी को देखें और उनके अंदर भी वैसे विचार आएं जैसे शहीदे आजम भगत सिंग के थे अक्सर अंग्रेजी हकूमत को जड़ से उखाणने के लिए लिखा करते थे और आज याद्वेंदर सिंग जो उनके पोते हैं वो गगसीना गाओं में पहुँचे हैं तरीके से देखते हैं जो कारेकरम रखा गया है भगत सिंग जी की याद में देखे मैं तो यही कहना चाहूंगा जब 23 मार्च को सन 1931 को जब भगत सिंग जी को राजगुरु सुक्देव जी को अंग्रेजों ने शाम को चुक्के से फासी दे दी थी और उनको लगता था कि हमने भगत सिंग को हिंदुस्तान से मिटा दिया है और हमने भगत सिंग को हमेशा के लिए हिंदुस्तान से खतम कर दिया है और आज 28 वितन बर भगत सिंग जी का जनम दिन है यहां पर जवाब दिया है उस लंडन जैसे है ताना शाही हकूमत को कि हमारा भगत सिंग तब भी जिन्दा था आज भी जिन्दा और हमेशा हमेशां के लिए जिन्दा रहेगा हिंदुस्तान में अमर रहेगा मैं युवाओं से यही कहना चाहूंगा कि शहीद आजम भगत सिंग जी का मैं कोई अकेला वारिस नहीं हूं वो लोग भी उनके वारिस हैं उनके वंचद हैं तो हर युवाओं को एक अच्छा नागरिक बनके इस देश की सेवा करने चीए क्योंकि हमारे उपर बहुत बड़ हिंदुस्तान बनाके दें और खास्तों से युवाओं से कहूंगा कि इस वकात जो किसान संगर सांदोलन चल रहा है उसके अंदर बढ़ चड़कर हिस्सा लें ताकि हिंदुस्तान की फसलों नसर को बचाया जा सके क्या कुछ कहना चाहेंगे किसान आंदोलन इतने लंबे से चल रहा है आपका परिवार किसान नहीं से जुड़ा हुआ है कहां पर पेज फसा हुए और कैसे हल निकल सकता है जैसे आपने कहा कि काफी समय हो गया है अगर सिंधी के चाचा जी यानि मेरे परदादा सदार अजी सिंधी ने एक पगड़ी सम्हार मूंमेंट खड़ा कि यादा किसानों को लेके 1907 में वो भी तक्रीबन नौ महीने चला था तब गोरे अंग्रेज जुग गए थे पर तो ये काले अंग्रेज हैं इन्होंने आपकों में दित्रास की तरह अंदे हुए पड़े हैं या पट्टी बांदी हुए गांधारी की तरह इनको गले दिखा दे लिए मैं तो यही कहना चाहूंगा जैसे नो महीने से यादा का समय हो गया है और जब हम देखते हैं को छोटा शिचु जब जनम लेता उसको भी नो महीने लगते हैं मां के गर्व से बहार आने के लिए इस आंडोलन ने भी अब जो नो महीने का समय ले लिए नया हिंद दद से दद इसको किया जगा है एक आखरी सवाल आज के युवाओं के अंदर खास तोर पर बच्चों के अंदर जैव अंग्रेजी मीडियम के हो सरकारी स्कूलों के हो प्राइबेट स्कूलों के हो किस तरीके से बटुकेशवर्दत रामपरसाद बिसमेल चंदर शेकर की कहानियों को और अच्छे तरीके से बताया जा सके ताकि वो प्रिणना ले सके बहुत अच्छा आपने सवाल करा है शहीद भगर सिंग ब्रिगेड का बनाने का मकसद ही यही था आज से 10 साल पहले एक कॉलेज में हम लोग कारी करम करने गए ते वहाँ पे रामपसाद बि सब्सक्राइब करते हैं इस लगी थी मन में कि हमने कहीना कहीं कमी कर दी है इस पीडी को उस महान बलिदानी सच्छे म्याय जो हमारे करने वाले नायक उनके साथ मिलाने में हमारी कमी हो गई है इसलिए हम लोग यह भ्यान से लाते हैं शहीद ब्रिगेड के रूप में हमने इस लिए एक तो इथिहासी किताबों में उनका पाठेकरन जुड़ना थी यह नहीं तो नहीं जैसा आज यह आयोजन हुआ है बगर सिंजी की प्रतिमा यहां खड़ी की गई है जो आने वाली पीडियों को हमेशा एक सवाल पूछा करेगी कि मैंने तो अपने प्रांट दे दिये देश को आजाद कराने के लिए नौजवानों भारत वासियों अब तुम क्या कर रहे हो तो हमेशा यह मूर्ती यहां पे परतीक के रूप में पीडियों को देखिया अब इतना चोटा बच्चा यहां आया है इतने हर्श उलास के साथ यहां पर आया है इनी को जगान की रीड की हड़ी के समान है यह तस्वीर हम आपको गगसीना गाउं की दिखा रहे थे जहां पर शहीद आजम भगत सिंग की 104 जनती मनाई जा रही थी इस मूर्ती का अनावरन किया गया है ताकि यहां के युवा प्रेणना ले सकें उनके विचारों को समझ सकें और उनके म अपनी पुर्बानी दी उनका एक शेर उनकी एक बात हमेशा याद रहती है जहन में रहती है कि सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है इसी प्रेणना के साथ हम उमीद करते हैं कि देश का हर युवा देश का हर बच्चा श चुड़े रहे करनाल ब्रेकिंग यूज के साथ नमस्कार